करेला में वाइरस एक बहुत बड़ी समश्या देखने को मिल रही है और सबसे महत्वपुन्न बात तो यह है कि करेला में अभी तक जो रासाइनिक दवाईया बनी है उससे कुछ फाइदा होई नहीं रहा है लेकिन आज में आपको एसी दो और्गनिक यानि कि रामबान इलाज बताऊंगा और्गनिक दवाईयों का जिसकी मदद से आप वाइरस तो ठीक करोगे इस साथ में उस पे जो त्रिप्स होती है और विल्टाती है वो भी उससे खतम हो जाएगी यानि कि करेला में जो पिला बनाना पत्तियों का सिकुनना ये जो सारी समश्या है ये किवल इन दो दवाईयों से दूर हो जाएगी और उसके साथ साथ उस पुत बादन को भी बढ़ा देगी क्योंकि इसके अंदर फंगी सैड भी अवेलेबल रहता है तो अगर आपको जानना है कि वो दवाईया कौन सी है और केसे काम करती है तो वीडियो को अंततक देखिएगा चलिए शुरू करते हैं बात कर लेते हैं वाईरस के बारे में तो करेला की जो फसल है उसमें मुझे की रोग नाम का एक वाईरस लग जाता है उससे पतिया क्या होती है शिकुड जाती है और एक बार जब वाईरस लग जाता है तो फिर उसका काम सफेद मक्हिया खुद ही खुद कर देती है यानि कि सफेद मक्हिया क्या करती है कि वाईरस को एक से दूसरे को दूसरे से तीसरे को इसे सारे पोधों के उपर बेट बे जाट देना चाहिए क्योंकि अगर दवाईयों का छिड़का आप नहीं करोगे तो वाइरस ज्यादा फेलेगा और 20-25 दिन मैंने इसलिए बता है क्योंकि वाइरस को पहचानने में हमें यहापर लगए 20-25 दिन तो लगी जाएगा और यह वाइरस इतना ज्यादा भयानक होता है कि यह साथ में मिर्ची बिंडी और आती फसलों को भी चपेट में ले लेता है तो यह तो होगी हमारा वाइरस अब बात करते हैं इसको केसे बचा जाए तो रासाइनिक दवाईया तो वह भी मैं आपको बता दूंगा कि जो अच्छे से काम करते हैं लेकिन पहले मैं आप आपको औरगनिक दवाई बताता है औरगनिक दवाई के अगर हम यहां पर बात करें तो केवल दो घजसी दवाई है जिससे आपको लगभग 80% result मिलना ही है तो सबसे पहले हम दवाई की बात करें तो वह होती है लाई सोर्ष और एक आता है यहां पर मिटी सैट लाइसोर का काम होता है वाइरस को ठीक करना और मितिसाइट का काम होता है माइट और ठीप्स को ठीक करना अब कैसे इसका छिड़काऊ किया जाता है तो लाइस्योरस के अंदर एक 50 ml का एक्टिवेटर भी आता है हमें क्या करना है एक एकड के हिसाब से 200 लीटर पानी के अंदर लाइस्टोरस और एक्टिवेटर और मिटी साइट तीनों को उस 200 ml में मिला देना है और उसके बाद उसको देड़ सो लीटर पानी के अंदर डाल देना है छोटा खोल बनाए ताकि जो उसकी एक्टिविटी वह खतम ना हो उसके बाद उसको बड़े खोल के अंदर डाल दें फिर इसका चिड़काव एक एकर के अंदर आप अच्छी तरह से कर दे और जो आप जब करेला के उपर जो तो अन्यों से करें एक से करें मिलेगा ये दोनों जो है फ्य और और्गानी गया है नहीं तो आपको यह याद रखना है और इसके बाद ये तो हो गया हमारे आपर और गनी इससे बहुत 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 रिजल्ट मिला है ये सब किसान भाईयों की जबानी से ही हमने आपको बताया है आप बात कर लेते हैं रसाइनिक दवाई तो किवाल दो रसाइनिक दवाई भी तक बनी है एक यह आपर पी आए का यह मैंने आपको बता दी है और केसे इन से आप करेला में जो वाइरस उसको ठीक कर सकते हैं वह मैंने आपको बता दिया है मात्र एक समश्या बचती है हमारे करेला में करेला का पीलापन तो उसके लिए मैं पहले से एक वीडियो बना चुका हूं उसकी लिंक में आपको डिस् जरूर बताएगा कि आपको रिजल्ट कैसा मिला और अगर आपको कोई सी भी किसी भी दवाई या खेती के बारे में जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आज के लिए इतना ही था तो वीडियो को लाइक किजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जाएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जैजावान जैए किसा